नेपोलियन बोनापार्ट एक फ्रेंच जनरल था और अगर आप मिलिट्री हिस्ट्री में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपने 100 परसेंट इस बंदे का नाम सुना होगा। इसको कहते हैं कि आज तक जितने भी दुनिया में बड़े बड़े स्मार्ट मिलिट्री जनरल्स हुए हैं, उसमें से ये बंदा इस लिस्ट में टॉप पे आता है। इस बंदे की खासियत ये थी कि ये अपने ओपोनेंट को, अपने दुश्मन को हमेशा हैरान करता था, अपनी टेक्निक से, अपनी स्ट्रैटेजी से। बट फाइनली इस बंदे ने भी एक ऐसी गलती की जब इसने अपने दुश्मन के रूप में चुना किसको? प्रकृति को, नेचर को। मैंने इस चैनल पे एक सीरीज बनाई है मैन वर्सेस नेचर करके, जिसमें मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता हूँ जिसमें इंसान ने नेचर के किसी पावर के साथ लड़ाई की होती है और या वो जीतते हैं या वो हारते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब नेपोलियन ने नेचर के साथ पंगा लिया तो क्या हुआ उसका। कहानी शुरू होती है साल 1799 से। ये वो साल था जब फ्रेंच रिवॉल्यूशन फाइनली खत्म हुआ और नेपोलियन बोनापार्ट बन गया फ्रेंच का फर्स्ट कौंसल। एक तरह से वो फ्रांस का राजा बन गया। पूरा फ्रेंच रिवॉल्यूशन बहुत ही खूंखार था, बहुत सालों तक चला था। ये क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पावर में आने के बाद नेपोलियन ने ये किया कि उसके आसपास के जितने भी कंट्री थे फ्रांस के आसपास, उनके साथ उसने लड़ाई करना स्टार्ट किया। और ये जो बहुत सारी लड़ाइयां हुई इनको नेपोलियनिक वॉर्स कहते हैं। तो इन वॉर्स के बाद नेपोलियन की और फ्रांस की पोजीशन यूरोप में बहुत मजबूत हो गई थी। साल 1810 तक आते आते यूरोप के जो मेन मेन कंट्रीज थे, अगर आज के डेट में हम जो, जो बॉर्डर्स हैं उनकी आज बात करें तो जर्मनी हो गया, इटली हो गया, स्पेन का बहुत सारा हिस्सा और पोलैंड, बेल्जियम, ये सब कुछ या तो नेपोलियन के डायरेक्ट कंट्रोल में थे या फिर उनके साथ एलाइज थे। यहां तक कि रशिया भी नेपोलियन का एक तरह से एलाय बन गया था। परंतु अभी एक कंट्री था यूरोप में जो बड़ा पावर था और उस कंट्री पे बिल्कुल भी काबू नहीं कर पाया था नेपोलियन, और वो कंट्री थी ब्रिटेन। ब्रिटेन को अभी तक नेपोलियन हरा नहीं पाया था। तो 1806 में नेपोलियन ने डिसाइड किया कि क्योंकि आप ब्रिटेन का मैप देखेंगे तो वो एक आइलैंड कंट्री है, चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है, तो उनको जीवित रहने के लिए, उनको कंट्री को चलाने के लिए जरूरत है कि आसपास के देशों से उनके पास सामान आता रहे, खाना पीना या कुछ भी रॉ मटेरियल, ट्रेड मटेरियल्स उनके पास लगातार आता रहे। तो नेपोलियन ने किया कि अगर इनको सारी दुनिया से हम कट ऑफ कर देंगे तो ब्रिटेन भी हार मान लेगा और नेपोलियन के सामने सर झुका देगा। तो 1806 में नेपोलियन ने अपने सारे तो कंट्रीज के पास पावर था ही, तो उसने सबको कहा कि कोई भी अब ब्रिटेन के साथ ट्रेडिंग नहीं करेगा, उनके साथ सामान का आदान प्रदान नहीं होगा। तो सबने माना इस बात को। बट 1810 में आके जो रशिया के एम्परर थे, राजा थे, जार अलेक्जेंडर द फर्स्ट, उन्होंने देखा कि रशिया की इकोनॉमी की हालत खराब है और वो इसलिए हो रहा है क्योंकि उनके पास, रशिया के पास बेतहाशा रॉ मटेरियल था, बहुत सारा उनकी जमीन में बहुत सारे मिनरल्स थे, बट उनके पास मैन्युफैक्चरिंग का सिस्टम नहीं था, उनकी इंडस्ट्रीज उतनी अच्छी नहीं थी, इसी वजह से वो लोग ब्रिटेन के साथ ट्रेड कर रहे थे, उन्होंने अपना ट्रेड बंद नहीं किया। और इसी दौरान रशिया की जो मेन करेंसी थी रूबल्स, उसकी भी वैल्यू कमजोर हो रही थी, इसीलिए रशिया ने अपना जो व्यापार है ब्रिटेन के साथ उसको चालू रखा। अब इस बात से नेपोलियन बहुत परेशान हो रहा था कि यार सारे लोग तो मेरी बात मान रहे हैं और ब्रिटेन का अगर साथ देता रहेगा रशिया तो ब्रिटेन मेरे से हारेगा नहीं। इसके साथ साथ नेपोलियन ने यह भी देखा कि रशिया में जो फ्रांस का आइटम बिक रहा है ना, फ्रेंच आइटम्स हैं, लग्जरी आइटम्स, उन पे रशियन गवर्नमेंट बहुत ज्यादा टैक्स लगा रही है, तो इसमें भी फ्रेंच लोग का नुकसान हो रहा है। तो फिर नेपोलियन ने सोचा कि नहीं, अब जार अलेक्जेंडर को सबक सिखाना पड़ेगा, उसको दिखाना पड़ेगा कि भाई तुझे मेरी बात माननी है। तो फिर उसने डिसाइड किया कि वो द ग्रेट रशियन टेरिटरी को इन्वेड करेगा। वो गलती जो बहुत लोगों ने पहले की थी, उसने भी डिसाइड किया कि मैं तो रशिया को हराऊंगा। अब यहां पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि उसका ऐसा इंटेंशन नहीं था कि वो रशिया को हरा के पूरी रशियन टेरिटरी पर कब्जा कर लेगा। उसका बस ये इंटेंशन था कि वो एक क्विक लड़ाई करेगा, जल्दी से लड़ाई करके वो रशिया के एम्परर को हरा देगा और फिर मजबूर कर देगा रशिया के एम्परर को कि मेरे से आके बात करो और मेरी जो मांगे हैं उनको कबूल करो। तो साल 1812 में नेपोलियन ने एक बहुत बड़ी आर्मी इकट्ठा की। इतनी बड़ी आर्मी कि इसको आज हम grand army कहते हैं। उसका प्रोनाउंसिएशन फ्रेंच में तो अलग है, बट इस आर्मी की स्ट्रेंथ आप देखें तो लगभग साढ़े चार लाख सोल्जर्स थे। और ये जो आर्मी थी सिर्फ फ्रांस की नहीं थी। इस आर्मी की खास बात ये थी कि ये काफी बड़ी भी थी और काफी डाइवर्स थी। मतलब इस एक आर्मी में बहुत विविधता थी, क्योंकि इस आर्मी में उन सारे कंट्रीज से फौजी आए थे जिन कंट्रीज के ऊपर दबाव था नेपोलियन का। तो 24 जून साल 1812 को नेपोलियन की जो grand army है वो एंटर कर गई रशियन टेरिटरी में। नेपोलियन ने प्लानिंग ऐसी की थी कि हर बार की तरह जब वो लड़ाई करता है तो फटाक से अटैक करता है और अटैक करके जीत के वापस। तो यहां पे भी उसका ये मानना था कि सिर्फ तीन हफ्ते की लड़ाई करेगा वो, उसमें जल्दी से जीत मिल जाएगी उसको, अपनी बातें मनवा के वहां के रशिया के राजा से वो वापस आ जाएगा। तीन हफ्ते की प्लानिंग की थी उसने, बट प्रकृति को कुछ और मंजूर था। जब उसने अपना रशियन कैंपेन शुरू किया तो मौसम काफी अच्छा था और जब वो विल्ना शहर के पास पहुंचे तो उसको उम्मीद थी कि यहां पे रशियन आर्मी होगी और उसे लड़ाई करनी पड़ेगी, परंतु रशियन आर्मी विल्ना को छोड़ के पहले ही वहां से हट चुके थे, वो रिट्रीट कर चुके थे और ज्यादा बिना किसी रेजिस्टेंस के नेपोलियन ने विल्ना को कैप्चर कर लिया। और उसके सोल्जर्स को लगा कि अरे हमारा नेपोलियन तो इतने, इतना उसकी, इतना वो पॉपुलर है, इतना उसकी शान है कि उससे डर के ऐसे लोग भाग रहे हैं। बट रियलिटी ये थी कि रशियन आर्मी ने ये मन बनाया हुआ था कि वो उनसे डायरेक्टली लड़ाई नहीं करेंगे, वो पीछे हटते जाएंगे और पीछे हटने के समय जितना भी रास्ते में सामान है, अगर कोई फसल लगी हुई है, जानवर है, उन सबको वो मारते चलेंगे, नष्ट करते हुए चलेंगे।
ताकि फ्रांस की जो नेपोलियन की इतनी बड़ी grand army आ रही है, उनको खाने पीने के लिए रास्ते से कुछ ना मिले। अब ये बात यहाँ पे बहुत ज्यादा गौर करने वाली है, क्योंकि नेपोलियनिक वॉर्स में और नेपोलियन ने अपनी पूरी मिलिट्री के इतिहास में जितनी भी इंपॉर्टेंट जीतें हासिल की थी, उसकी खासियत ये थी कि वो हमेशा जब मार्च करता था, उसकी आर्मी हमेशा जमीन से ही चीजें लेती थी। या तो उनको वहां पे फसलें मिल गई तो उनको उन्होंने ले लिया, अपने स्टोर्स भर लिए, या फिर उनको जानवर मिल गए, या फिर लोगों से लूट के, हमेशा उन्होंने जमीन पे ही सरवाइव किया। और रशियंस इस बात को जानते थे, इसीलिए उन्होंने स्कॉर्च्ड अर्थ पॉलिसी उसकी सब कुछ उन्होंने रास्ते में नष्ट कर दिया। और इस बात की खटक अब नेपोलियन को हो रही थी। अगले महीने जुलाई में रशियंस ने विटेब्स्क को भी खाली कर दिया, वहां से भी जितने मिलिट्री के स्टोर्स थे वहां पे और जो फसलें थी सबको उन्होंने जला दिया। यहां तक कि रशियन सिविलियंस जो थे वो खुद अपनी फसलों को जला रहे थे ताकि फ्रेंच लोगों के हाथ में ये ना आए। जब नेपोलियन अपनी आर्मी लेके यहां पहुंचा तो यहां भी उसको यही हुआ, वहां पे वहां पे आर्मी नहीं है लड़ाई करने के लिए, बट वहां पे जितना भी खाने पीने का सामान है वो नष्ट हो चुका है। अब नेपोलियन को अपने करियर में आदत थी सेंट्रल यूरोप के एरियाज को इन्वेड करने के लिए, जहां पे बहुत लोग रहते थे, बहुत पॉपुलेटेड एरियाज थे। बट अब रशिया में वो लंबे लंबे खाली मैदानों पे चल रहा था, कहीं कुछ था ही नहीं, हर तरफ सिर्फ बर्बादी। इस चीज का एक्सपीरियंस नेपोलियन को नहीं था। तो नेपोलियन ने तैयारी सिर्फ तीन हफ्ते की की थी, बट वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। गर्मी बढ़ रही थी, इस समय गर्मी है, और स्मोलेंस्क में जब वो पहुंचे तो वहां पे उनको लड़ाई करनी पड़ी रशियन आर्मी से, बट वहां पे भी थोड़ी सी लड़ाई की रशियंस ने और पीछे हट गए और वापस जला के। वो कॉन्स्टेंटली यही कर रहे थे कि थोड़ा लड़ाई कर रहे थे या लड़ाई नहीं कर रहे थे, और जब वो पीछे हट रहे थे तो सब कुछ जला दे रहे थे। जो मेन लड़ाई हुई रशियन आर्मी के साथ फ्रेंच आर्मी की, वो थी बैटल ऑफ बोरोडिनो, जो कि बोरोडिनो नाम की जगह पे हुई थी, जो मॉस्को से सिर्फ 75 मील दूर था। बैटल ऑफ बोरोडिनो में काफी कैजुअलिटीज हुई दोनों साइड को, बट यहां पे पहले दिन नेपोलियन की आर्मी की जीत हुई। परंतु अभी भी रशियन आर्मी हारी नहीं थी। तो अब नेपोलियन को लग रहा था कि अगले दिन वापस रशियंस अटैक करेंगे, बट रशियंस ने अगले दिन अटैक किया ही नहीं। जितनी उनकी आर्मी थी उसको लेके वो वापस वहां से हट गए और मॉस्को का जो रास्ता था अब वो खुला था नेपोलियन के लिए। तो नेपोलियन को फिर से लगा कि मॉस्को इन लोग का सबसे इंपॉर्टेंट शहर है, इसको ये लोग डिफेंड क्यों नहीं कर रहे हैं। बहरहाल 14 सितंबर साल 1812 को नेपोलियन अपनी आर्मी को लेके पहुंच गया मॉस्को के अंदर। अब उसको लगा कि यहां पे वो बात करेगा जार अलेक्जेंडर से या फिर उसके रिप्रेजेंटेटिव से, और यहां पे वो फाइनली डील कर लेगा। बट एक बार फिर से उसके सामने सिर्फ और सिर्फ हैरानी थी, क्योंकि जब वो मॉस्को पहुंचा तो उसने देखा कि यहां तो पूरे शहर में आग लगी हुई है। और आग इसलिए लगी थी क्योंकि रशियन आर्मी ने यहां भी वही किया था। उनका सबसे इंपॉर्टेंट शहर मॉस्को को भी उन्होंने नहीं छोड़ा था, उन्होंने उसको भी आग लगा दी थी। ऐसा कहते हैं कि एक रशियन जनरल था, उसने यहाँ पे एक जो बहुत बड़ा जेल था, उस जेल को खोल दिया और क्रिमिनल्स को यह कहा कि अगर तुमने पूरे मॉस्को को आग लगा दी तो तुम सबको मैं आज़ादी दे दूँगा ऑफिशियली। तो इसलिए पूरे मॉस्को को उन्होंने जला दिया और एक बार फिर से मॉस्को में सिविलियंस नहीं थे, कोई नहीं था मॉस्को में। और अब यहाँ पे नेपोलियन अपनी आर्मी को लेकर पहुँच गया था, कहने के लिए वो मॉस्को को जीत चुका था, बट वहाँ पे करे क्या, कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं उससे बात करने के लिए, उसका डील करने के लिए जार अलेक्जेंडर नहीं था। और यहाँ पे आके अब नेपोलियन को लगा कि भाई ये तो पूरा गड़बड़ हो गया, ये तो पूरा बलंडर हो गया है, क्योंकि अब मेरा जो इंटेंशन था मुझे मॉस्को जीतना है तो मैंने जीत लिया, बट कुछ हो तो नहीं रहा। और उसको रियलाइज हुआ कि मैं अपनी आर्मी को लेके यहाँ पे रुक नहीं सकता, इसीलिए सितंबर में पहुँच तो गया था वहाँ पे वो, बट एक महीना गुजर गया और जार अलेक्जेंडर का जब कोई संदेशा कहीं कुछ भी नहीं आया बात करने के लिए, तब नेपोलियन समझ गया कि अब यहाँ रुकने का कोई पॉइंट नहीं है, मैं एक तरह से लड़ाई जीत कर भी हार चुका हूँ। मतलब बाजीगर का उल्टा, बाजीगर तो हार के जीतता है ना, यहाँ उल्टा हो गया था। और उसने कहा कि अब यहाँ पे अपनी आर्मी को लेके वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो उसने अपनी आर्मी को ऑर्डर दिया, चलो वापस, वापस जाएँगे हम, यहाँ पे अब रुकने का कोई फायदा नहीं है। नेपोलियन ने यह सोचा कि यहाँ से जिस रास्ते से हम आए हैं अगर उसी रास्ते से वापस गए तो हमारा नुकसान है, क्योंकि जिस रास्ते से आए वहाँ पे खाने के लिए तो कुछ था नहीं। तो उसने सोचा कि मैं नीचे से रिट्रीट करूँगा, पहले साउथ में जाऊँगा, साउथ में कलुगा नाम की एक जगह है, उसको कैप्चर करेंगे, वहाँ पे शायद कुछ खाने पीने के लिए मिल जाए। बट प्रॉब्लम ये थी कलुगा के रास्ते में कि रशियन आर्मी वहाँ पे थी और अब रशियन आर्मी रीइंफोर्स थी, मतलब ज्यादा फ्रेश और ज्यादा सोल्जर थे उनके पास। और दूसरी तरफ जो नेपोलियन की आर्मी थी जो साढ़े चार लाख लोगों को लेकर चला था, अब उसके पास सिर्फ एक लाख सोल्जर्स बचे थे जो लड़ने लायक थे। बाकी सोल्जर्स या मर चुके थे या वो घायल थे या फिर बीमारी की वजह से मर चुके थे, डिसेंट्री, लाइस उनको हो रहा था और खाने के लिए कुछ नहीं था। तो इस सब की वजह से अभी तक ठंडी शुरू भी नहीं हुई थी और इतनी बड़ी सेना उसकी खत्म हो चुकी थी। जब उसने देखा कि वो कलुगा की तरफ से नहीं जा सकता तो उसने वापस वही डिसाइड किया कि भाई जिस रास्ते से हम आए हैं उसी रास्ते से हमको वापस जाना है, और उसने वापस स्मोलेंस्क की तरफ चलना शुरू किया। और यहाँ पे अब ठंडी शुरू हो चुकी थी। ये अक्टूबर का आखिरी का टाइम था, फिर धीरे धीरे टाइम बीता और नवंबर नाइन को फाइनली स्मोलेंस्क जब पहुँची नेपोलियन की आर्मी तो और कुछ लोग ठंडी की वजह से मर चुके थे। बट उन लोगों को ये उम्मीद थी कि स्मोलेंस्क में जब वो आते समय स्मोलेंस्क से आए थे तो उन्होंने वहाँ पे उस जगह को कैप्चर करके अपने कुछ सोल्जर्स वहाँ पे छोड़ दिए थे, ऐसे सोल्जर्स जो घायल थे, जो आगे चलने लायक नहीं थे। और वहाँ पे उन्होंने कुछ स्टोर्स भी रखे थे, मतलब थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान वहाँ पे था। बट जब यहाँ पे वापस आई नेपोलियन की आर्मी तो वहाँ पे कुछ भी बचा नहीं था, क्योंकि उनकी अपनी ही आर्मी के सोल्जर्स यहाँ पे जो छोड़ के गए थे उनको भूख लग रही थी <laughs> और उन्होंने वो पूरा जो उनके स्टोर्स थे वो खाली कर दिए थे। अब नेपोलियन फिर हैरान, अब क्या करें, क्योंकि वो ये सोच के अपने सोल्जर्स को पुश कर रहा था चलो चलो स्मोलेंस्क में खाने को मिलेगा, बट यहाँ पे भी कोई सहारा नहीं था। और वो जानता था कि अब सिचुएशन अलग है, क्योंकि जब वो स्मोलेंस्क पहुँचा था वो वहाँ पे रुक नहीं सकता था क्योंकि यहाँ पे कुछ खाने के लिए नहीं है और पीछे से लगातार रशियन आर्मी उनको, उनका पीछा कर रही थी।
तो ये भी नहीं कि वहाँ पर रुक के लड़ाई करो, क्योंकि उसकी आर्मी कमज़ोर हो चुकी है और खाने के लिए भी कुछ नहीं है। तो उसने अपने थके, मांदे, टूटे, फूटे सोल्जर्स को बोला कि चलो आगे आगे बढ़ते रहो ईस्ट की तरफ़। अब ये पूरा जो नवंबर का महीना था, अब पता चला कि Russian winter किसे कहते हैं। बहुत तेज ठंडी पड़ रही थी और ये जो grand army थी, इनके पास ठंडी के कपड़े नहीं थे। इनके पैरों में जो नॉर्मल लोग गर्मी में चप्पल पहन लेते हैं, वैसा सामान था। अच्छा फुटवेयर नहीं था इनके पास, इसीलिए उसे ज़मीन जब पैर रख रहे थे तो उनकी उंगलियाँ जम जा रही थी। उसके बाद कोई इलाज तो हो नहीं रहा था। तो अगले दिन गैंग्रीन की वजह से उनके पैर सब काले पड़ रहे थे, सड़ रहे थे। उसके अलावा इनके पास खाने के लिए तो पहले से कुछ नहीं था। और तो और जब इनके पास जो गन्स थी, जो मस्केट्स थी, ठंडी में इतनी ठंडी हो रही थी कि मेटल जो था मस्केट का, उसके ऊपर इनकी उंगलियाँ चिपक जा रही थी और उसका भी इनके पास कोई इलाज नहीं था, पर उनको लगातार आगे बढ़ते रहना था। उसके बाद क्योंकि इतनी बर्फ़ पड़ रही थी तो जितनी भी जगहें थी, उन सबको बर्फ़ ने ढक दिया था। तो ऐसे में क्या होता है ना कि जब आप बारिश में जाते हैं और मान लीजिए पूरा पानी भरा हुआ है तो रोड में जो गड्ढे हैं आपको नज़र नहीं आते। वैसे ही बर्फ़ इतनी पड़ी थी रास्ते में कि जितने भी ऑब्स्टिकल्स थे, कुछ रुकावटें थी, कोई चीज़ें अगर गिरी हुई हैं, उनके ऊपर बर्फ़ गिरी हुई थी तो पता नहीं चला था वहाँ भी है क्या। इस वजह से भी आर्मी का जो एडवांस है वो बहुत स्लो हो रहा था। एक तो सोल्जर्स वैसे भी बीमार थे और लगातार पीछे से रशियन आर्मी आ रही थी और उनके जो फ्लैंक्स थे, मतलब जो ये grand army चल रही है, उनके साइड के जो एरियाज़ थे, उनके ऊपर लगातार कॉसेक्स अटैक कर रहे थे। ये भी एक रशियन मिलिशिया थी, मतलब रशिया में कुछ रहने वाले ऐसे लोग जो अपनी मदरलैंड से बहुत ही प्यार करते थे और उनको ये था कि फ्रेंच लोगों ने जो बर्बाद किया उनकी ज़मीन, उनसे उनको बदला लेना है। तो जब इतनी बड़ी आर्मी मूव करती है तो ऐसा नहीं कि वो एक साथ मूव कर रहे हैं, वो एक, एक लंबे कॉलम में मार्च करते हैं, मतलब लाइन से। तो जो पीछे वाले सोल्जर्स हैं उनके ऊपर लगातार एक कॉसेक्स अटैक कर रहे थे और अगर उन्होंने किसी फ्रेंच सोल्जर को पकड़ लिया तो उनको टॉर्चर करते थे और ठंडी में छोड़ देते थे, बहुत बुरी तरह उनको मारते थे। ठंडी इतनी बढ़ गई थी कि सोल्जर्स अपने ही घोड़ों को, अपने जानवरों को मार रहे थे और उनके अंदर का सामान निकाल के उनके अंदर हो जा रहे थे ठंडी से बचने के लिए। ये ऐसा भी कहा जाता है कि लोगों के पास खाना नहीं था तो जो सोल्जर्स मर जा रहे थे, दूसरे सोल्जर्स उनकी बॉडी को खा ले रहे थे। इतनी बुरी हालत हो गई थी। नवंबर के एंड तक आते आते अब ये grand army के जो कुछ बचे कुछ सोल्जर्स थे वो बेरेजीना नदी के पास पहुँचे। अब देखिए यहाँ पे ठंडी तो बहुत थी, बट इतनी ठंडी नहीं थी कि वो पूरी नदी एकदम टाइट जम जाए। तो नदी की ऊपर की परत जमी हुई थी, बट वो परत इतनी पतली थी कि इस पे इंसान पैर रखे तो नीचे चले जाए। तो जब वो नदी क्रॉस करना शुरू किया grand army ने, तो वहाँ पे भी बहुत सारे सोल्जर्स मरे और जो बचे वो पूरी तरह गीले हो गए थे। तो जब वो बाहर निकले तो फिर वो पूरी तरह भीगे हुए हैं और और उनको बीमारियाँ हो रही हैं और वो मर रहे हैं। इतनी बुरी हालत हो चुकी थी अब grand army की और नेपोलियन समझ चुका था कि मैं कुछ भी करके मुझे बस वापस पेरिस पहुँचना है। इसी दौरान नेपोलियन को सुनाई पड़ा कि पेरिस में कोई दूसरे लोग हैं जो उसका तख्ता पलट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब नेपोलियन का दिमाग घूम गया, उसको लगा कि अगर मैं इसी स्पीड पे जाता रहूँगा पूरी आर्मी को लेके तो मैं पेरिस पहुँच नहीं पाऊँगा और मेरी गद्दी मेरे से कोई छीन लेगा।
तो उसने अपनी grand army को अबैंडन कर दिया, छोड़ दिया उसको, और वो खुद अपने कुछ लोगों को लेके भागा पेरिस की तरफ, अपनी आर्मी को छोड़ के। दिसंबर पांच को नेपोलियन यहां से भागा था अपनी आर्मी को छोड़ के, और अपनी जगह पे उसने एक दूसरे बंदे को अपनी आर्मी का इंचार्ज बनाया, और दस दिन के बाद जो बाकी टूटी फूटी सी आर्मी है वो वापस पहुंची। उन्होंने नेमन नदी को क्रॉस किया, और आप समझिए कि जितनी बड़ी आर्मी वो लेके गया था, grand army साढ़े चार लाख लोगों की, उसमें से वन टेंथ पैंतालीस हजार से भी कम सोल्जर्स वापस आए। इस तरह से वो नेपोलियन जिसने बड़े बड़े जनरल्स को हराया था, नेचर के साथ, Russian winter के साथ जब उसने लड़ाई की तो उसकी एक बहुत बड़ी हार हुई। और अक्सर कहते हैं कि यही वो लड़ाई थी, यही वो Russian winter का जो कैंपेन था जिसने नेपोलियन को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। क्योंकि इसके बाद अगले साल 1813 में नेपोलियन ने लड़ाई की और बैटल ऑफ लीपसिग में वो बहुत बुरी तरह हारा, और उसके दो साल के बाद साल 1815 में बैटल ऑफ वाटरलू में भी उसकी हार हुई, और उसके बाद अल्टीमेटली उस बंदे को एक जगह पे तड़ी पार कर दिया गया था और वहां पे सेंट हेलेना में उसकी डेथ हो गई। तो ये तो थी कहानी कि कैसे फ्रांस ने, नेपोलियन ने रशिया को इन्वेड किया और Russian winter ने फ्रांस की पूरी आर्मी को तबाह कर दिया। ये जो मेरा video था, ये मैंने एक पूरी सीरीज बनाई है यूट्यूब पे जिसका नाम है मैन वर्सेस नेचर, जिसमें मैं ऐसी वीडियोस की बात करता हूं जिसमें इंसानों ने लड़ाई की होती है नेचर के किसी फोर्स से। तो अभी तक इस सीरीज में मैंने एक जबरदस्त साइक्लोन की बात कर ली है, पहाड़ों की बात कर ली है, इसमें मैंने ठंडी की बात की। ऐसे ही सीरीज में मैं और वीडियोस रिलीज करता रहूंगा और इस प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको video अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।